बुजूर ब्रक्ति ने किया इच्छा मृत्यू की मांग। एसीसील के कोल अधिकारियों के कार्य परडालियों पर उठाय अंगिनस सवाल। बर्सों से न्याय के लिए खट खटा रहा न्यालाय का दरवाजा। न्याय के आदेश की अवेलना कर रहे हैं कोल अधिकारी। कोरब एसीसील में कर्मचारी रहे अरुड कुमार नाम के सतर वर्षी बुजूर। न्याय नम्मलिय के इस दित्य में राष्ट प्रति से इच्छा मृत्यू की मांग करेंगे। ब्लासपूर के हाई कोड परिष्टर में सामाधदाताओं से विस्तार पूरवक उन्होंने चर्चा किया। उन्होंने का कि सन 1983 से 1992 तक एसीसील गेवरा परियोजना में वह कारे कर रहा था। फिर 25 जनवरी 1993 को गेवरा एसीसेल परियोजना से कोल परियोजना सोहागपूर तबादला कर दिया गया। तबादला करने का काराण जूठा आरूप था जिसमें कोल अधिकारियों के द्वारा जूठा आरूप लगाते हुए कहा गया कि उसने इंजिनियार जे विरप्पा के साथ मार पिटकिया है। जबकि जेव इरप्पा ने तीन ब्यक्तियों के उपर आरूप लगया था जिसमें अरूड कुमार, जेनी राम और जेव राज तीनों का नाम सामीर रहा। सन 1990 में पुलिस अधिक्षा कोर्बा ने इंग्जिनियर जेव इरप्पा के दुआरा दिये सिकायत पत्र का साक्ष साबित ना होने करार आवेदन को निरस्त कर दिया था। लेकिन बाद में कोल अधिकारियों ने केवल अरूड कुमार को ही अकेले सुहागपूर कोल परियोजना ट्रांسपर कर दिया था। सुहागपूर के कोल खदान में डिटू जईन करने के पास अरूड कुमार पार कई बार जान लेवा हमला हुआ। हुए हमले से डरेस्टा में अरुट कुमार के दोरा सुहागपूर से वापस आकर कोर्बा जिला के गेवरा उप्थाना छेतर हर्दी बजार में सुहागपूर में हुए हमले की सिकायद दर्जे कराई और कोल अधिकारियों के समक्ष गेवरा प्रोजेक्ट वापसी के लिए विनाय याचना किया गया परंतु कोल अधिकारियों ने अंदेखा कर दिया जिससे कुपीत और नराज होकर अरुट कुमार के दोरा दिल्ली राश्ट पतिबोन के सामने आत्मद्दा का कदम उठाय गय ने देखा है उन्होंने मीडिया से कहा कि कोल अधिकारियों के द्वारा माफयाँ को सरक्षर दिया जा रहा है को अधिकारियों को कोल माफयां के नाम के साथ संबोधूँ चरते हुए भुजूर गर्ध कुमान ने बलासपूर हाई कोट की सुनवाई 27 फरवरी 2023 को हाई को पर बाहाल करने च्छती पूर्ती प्रदान करने आदेश जारी किया परन्तु लापारवाह कोल अधिकारी इसे भी अंदेखा कर रहे हैं और इस बात को सुनी नहीं रहे हैं बुजूर्ग मने कहा कि कई बरस से वे अपने हक की लड़ाई लड़ रहे हैं कोल माफ्याओं के द्वारत की हमले में एक आंक गमा चुका हूं यह हक लड़ाई लड़ते मेरी उम्र गुजर गई मेरा परिवार बिखर गया अब अगर मने के वक्त में नहीं मिला तो जीने का क्या फाइदा अगामी दिनांग की सुनवाई में यदि उन्हें पूरी तरीकत से नहीं मिले तो इच्छा मृत्यू की मांग करेंगे या फिर हाई कोटक सामने ही आत्म दाह करके अपना जीवन लिला समाप्त करेंगे ऐसा उन्होंने कहा है साजीस में लोग ने जूटा रोप में ट्रांसफर किया और जब इसका लिखा पड़ी चालू हो गया सुप्रीम पोप से लगे सब्स जखा से जब लेटा राना चालू पिर दिया तो उन्होंने गलत घंग से मेरे को बरखास दिखा रहा है जब कि रास्तोपजी के थ्रोस बोला जा रहा है जो आपका 2493 को स्वाखपुर से चिरी मिरी हो गया तो पंदरातीन कुंचानवे को स्वाखपुर वाला कैसे मेरे को टर्मिनेट करता है और जब रास्टोपती और सुप्रीम कोट कोता के लोग जूटी जाए तो पोल माफिया है यह स्रीम डी और चेर्मन क कानून इन से जर रहा है किया हम तो करते करते यहां 2000 देस केस लड़ने ऑडर होता है आईकोट का पोल इंडिया मानता ही नहीं अभी दो मार्च 2022 को अडर हुआ जो अरूंकुमार का फ्षसला पीस दिन के अंदर कर दो पोल इंडिया नहीं मान रहा है तो हमने तो इस नहात म किया अमरा नानसन में बैठने का नोपीज दिया था कल भी आए था मगर यहां के जो पुलिश वाले या तैसिल्दार साब कुछ समझाए हम लोग रात को चले गए ते आज भी आए हैं तो केके सिंग करके जोगत साल मिलें उन्होंने बोला आप धवराहिये मत आपका लाज यह कागज लगाते हम केस लगा देगी मगर उनको हमने बोल दिया तो उस तरह दस साल के परकेस लगाने से हमको को हुई मतलब की नहीं आपको लगाई है आपको होली के थासला हो जाएगा अगर नहीं हुआ तो हम फिर हैं हाई कोट के सामने बैठके 15-2022 को अत्मदार कर द हाई कोट क्या देश को को इसाथ हिसार है अधिकारी नहीं मान रहें तो आप चाहते किया हो सद्विस तो आप चाहते क्या हो सर्दिए हमको नहीं मिले हमारा हर जाने के साथ अच्छा आपको नियान मिलना चाहिए इस मुद्धे को नियान बेसे लेकि अभी तक पात अंखा नहीं मिलाए मेरे को और जो हजाए यह सम मेरे बच्चे तबाह हो गया इसका को नियान दार होगा